राजेश एक बहुत ही सुलझा हुआ टीचर था और वो हर किसी के लिए बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट था। मतलब स्कूल में उसके आगे कोई बोल नहीं सकता था और बच्चे तो उसके सामने जैसे ही आते थे, डर के मारे कांपने लग जाते थे। स्कूल में राजेश को अक्सर हिटलर कह के बुलाया जाता था और उसके क्लास में अगर कोई भी पनिशमेंट दिया जाता था तो वह लाइब्रेरी में उसे बिठा दिया करता और वो भी रात के समय में, जिससे वो अपना सारा होमवर्क कर सके और सारी दूसरी चीज़ें भी कर सके। साथ ही उसमें उसकी पनिशमेंट भी मिल जाए। राजेश ऐसा ही सारे टीचर के साथ, बच्चों के साथ व्यवहार किया करता था। सब कुछ बढ़िया चल रहा था, लेकिन एक दिन राजेश के साथ कुछ ऐसा हुआ कि जिसके बाद राजेश पूरी तरह से बदल जाता है। तो चलिए फिर कहानी को शुरू करते हैं। राजेश जब स्कूल से एक दिन अपने घर आया, तब उसने देखा कि उसके घर में जो काम करने वाली लड़की है, उसका दिन प्रतिदिन व्यवहार कुछ बदलता जा रहा था। उसके पूछने पर भी वो हमेशा यही कहती, साहब, कुछ नहीं हुआ है मुझे। हर रोज राजेश उससे यही कहता, अगर तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है तो तुम छुट्टी लेकर अपने गाँव चली जाओ। जिसके बाद वो लड़की यही कहती, नहीं, मैं ठीक हूँ। और हर वक्त राजेश अब उस पर निगरानी रखने लगा, क्योंकि वो कुछ ना कुछ बड़बड़ाती रहती थी, जिसकी वजह से राजेश और उसकी पत्नी को दोनों को बहुत अजीब लग रहा था, क्योंकि वो पहले तो कभी ऐसा नहीं करती थी। अब कई दिन बीत चुके थे। अब वो लड़की शाम को रोज छह बजे छुट्टी लेके छत पे जाया करती थी। अब राजेश अपनी पत्नी से पूछने लगा, आखिर ये रोज शाम को छह बजे छत पे जाती कहाँ पर है? जिसपे उसकी पत्नी बोलती है, पता नहीं छत पर क्या करने जाती है। हर रोज ये सुनने के बाद राजेश कहता है, आज शाम को जब वो परमिशन लेने आएगी तो तुम उसे जाने देना और मैं पीछे से जाकर देखूँगा आखिर वो छत पर जाती कहाँ पर है। जिसके बाद ठीक शाम को छह बजे लड़की राजेश की पत्नी से परमिशन लेने आती है और जैसे ही वो उसे कहती है कि तुम जा सकती हो, अब राजेश दबे पाँव धीरे धीरे छत के ऊपर जाता है। जैसे ही छत पे वो पहुँचता है तो क्या देखता है कि छत के ऊपर तो लड़की है ही नहीं। आसपास देखने के बाद भी उसे वो नहीं दिखाई देती। अब राजेश ये सोचने लग गया, अगर वो छत पे नहीं आती तो आखिर वो जाती कहाँ पर है? तो जैसे ही राजेश अब सीढ़ियों से नीचे उतर रहा होता है, तभी उसे किसी के बात करने की आवाज़ आती है। मानो कि दो लोग आपस में बात कर रहे हों।
तभी राजेश छत पे इधर उधर देखता है तो आवाज़ धीरे धीरे छत के साइड में बने हुए एक एंगल की तरफ़ से आती है और राजेश जैसे ही छत के नीचे से झाँक के देखता है तो उसकी आँखें खुली की खुली रह जाती हैं, क्योंकि वो लड़की इसी छज्जे पे बैठी हुई थी और वो आपस में बात कर रही थी। राजेश को ये सब देख के बुरा लगा। जब उसने ये देखा कि वो आवाज़ दो लोगों की आ रही है और वो भी उस लड़की के अंदर से। राजेश ये देख के बहुत ज़्यादा घबरा जाता है और फटाफट भागता हुआ अपनी पत्नी के पास आता है और उससे कहता है कि तुम्हें पता है, वो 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 दो आवाजों में बात कर रही है। वो लड़की सही नहीं है, मैं तुम्हें सच बता रहा हूँ, वो बिल्कुल भी सही नहीं है। तुम उसको जितनी जल्दी हो सके काम से निकाल दो। तभी राजेश की पत्नी राजेश को घूरते हुए बोलती है, आप क्या पागल हो गए हो? वो तो वॉशरूम गई हुई है और आप उस पर बेवजह शक कर रहे हैं। तभी वो लड़की वॉशरूम से निकलते हुए आती है। राजेश ये सब देख के बहुत ही ज़्यादा घबरा जाता है कि आखिर अभी तो उसने उसे छत के ऊपर देखा था, अब वो अपने आप से बड़बड़ाता हुआ अब धीरे धीरे वहाँ से चला जाता है। राजेश ये देख के बहुत ही ज़्यादा हैरान होता है, जिसके बाद राजेश की पत्नी उससे कहती है, आप ना थोड़ा थक गए हो और स्कूल में लोगों को डांटते डांटते आपको पता नहीं क्या होता जा रहा है। आप एक काम करिए, खाना खाइए और सो जाइए। जिसके बाद राजेश कुछ नहीं कह पाता और चुपचाप खाना खा के सो जाता है। अब राजेश हर दिन अपनी नौकरानी पर नज़र रखने लगा था, क्योंकि उसे हर वक्त यही लगता था कि पता नहीं उसके साथ चल क्या रहा है। अब राजेश एक दिन उससे पूछता है, आखिर तुम्हें हो क्या गया है? जिसके बाद लड़की कहती है, साहब मुझे तो कुछ नहीं हुआ, आप ये हर रोज मुझसे क्यों पूछते रहते हो? क्योंकि लड़की को उसके साथ हुई हुई कोई भी बात याद नहीं रहती थी, इसलिए वो कुछ नहीं बता पाती। जिसके बाद राजेश अब और भी ज़्यादा परेशान रहने लग गया। लेकिन एक दिन राजेश जब अपने कमरे में सो रहा था, तभी वो देखता है कि शाम के छह बज चुके हैं और वो सोचता है क्यों ना इस बार फिर से जाकर देखा जाए। जिसके बाद राजेश छत पर जैसे ही जाता है तो क्या देखता है, वो लड़की फिर से आपस में बात कर रही थी। और इस बार राजेश उस लड़की पर चिल्लाते हुए कहता है, क्या पागल बना रखा है, तुम कैसी अजीब अजीब हरकतें कर रही हो, आखिर तुम्हारा दिमाग ठिकाने पर है कि नहीं है? काम करना है तो करो, वरना जाओ यहाँ से। जिसके बाद राजेश को जो जवाब मिला, मानो उसके तो पैरों तले ज़मीन ही खिसक गई हो। तभी राजेश से वो लड़की कहती है, एक अलग सी आवाज़ निकालते हुए, टीचर हमारे बीच में मत आओ, अगर बीच में आओगे तो अपनी जान से हाथ धो बैठोगे। अब ये बात सुनने के बाद राजेश घबरा जाता है और वो फटाफट नीचे भागता हुआ एक बार फिर अपनी पत्नी की तरफ़ जाता है।
और इस बार अपनी पत्नी पे थोड़ा गुस्सा होते हुए बोलता है, वो लड़की पे कोई आत्मा है, तुम उसे बाहर निकालो यहाँ से। अगर तुमने उसे बाहर नहीं निकाला तो तुम समझ जाओ मेरे से बुरा कोई नहीं होगा। ये सुनने के बाद राजेश की पत्नी उससे भी ऊँची आवाज़ में उसे घूरते हुए कहती है, आप सच में पागल हो गए हो, आपको पता नहीं क्या हो गया है। अरे आज शाम पाँच बजे ही की ट्रेन पकड़ के ही तो वो अपने गाँव चली गई है। आपको तो हर वक्त वही दिखाई देती रहती है। आखिर हो क्या गया है आपको? आपको हर वक्त वो कैसे दिखाई दे सकती है? थोड़ा अपने दिमाग को ठंडा रखिए, पता नहीं क्या हो गया है आपको। जिसके बाद राजेश जैसे ही ये सुनता है, मानो उसके तो पैरों तले ज़मीन ही खिसक गई हो। आखिर उसने अभी जो देखा था फिर वो क्या है, और जो उसकी पत्नी ने कहा फिर वो क्या था? जिसके बाद राजेश अब और भी ज़्यादा परेशान हो गया। आखिर राजेश तय करता है कि वो लड़की के गाँव जाएगा और वहाँ जाकर उससे घर वालों से सच्चाई पता करेगा। राजेश लड़की के गाँव पहुँचता है और जैसे ही वहाँ पहुँचता है तो क्या देखता है कि वो लड़की तो पहले से ही अपने घर है, लेकिन उसके पिताजी बताते हैं कि जब से वो शहर से आई है उसकी तबीयत कुछ ज़्यादा ही खराब रहने लगी है। राजेश बहुत ज़्यादा परेशान रहता है, जिसके बाद उसके पिताजी कहते हैं, आप इतने दूर से आए हैं, क्या बात है? जिसके बाद राजेश उन्हें डरते डरते वहाँ पर हुई सभी घटनाओं के बारे में बताने लगते हैं और जिसके बाद लड़की के पिताजी जो कहते हैं, राजेश का शरीर वो सुनकर पूरी तरह से ठंडा पड़ जाता है, क्योंकि जो उन्होंने कहा राजेश के लिए वो भी समझ पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो गया था। अब राजेश को जैसे ही उसके पिताजी ने सब कुछ बताना शुरू किया कि वो जब पूजा से लौट कर आई थी तभी से उसके साथ ना जाने ये अजीब अजीब चीज़ें हो रही हैं। और जब एक दिन हमने बाबा जी को बुलाया तो पता चला उसके ऊपर उसी के भाई की आत्मा आ गई है, जो कि उसे अपने साथ ले जाना चाहती है और वो किसी को भी अपनी बहन के साथ नहीं रहने देना चाहता है। इन सब घटनाओं के बाद हम बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, लेकिन एक दिन हमें चिट्ठी मिली कि उसमें लिखा हुआ था कि गाँव को वो छोड़कर जा रही है अपने काम पर, जिसके बाद हम लोग बहुत परेशान थे, लेकिन ना तो हमने उसे ढूँढने की कोशिश की और ना ही कभी हमने ये पता करने की कोशिश की कि वो आखिर गाँव छोड़ के क्यों जा रही है या किस लिए जा रही है। जिसके बाद राजेश कहता है, अगर आप लोगों को ये सब पता था तो आप लोगों ने मुझे क्यों नहीं बताया? जिसके बाद लड़की के पिताजी कहते हैं, हम लोग डर गए थे, लेकिन अब उसका इलाज चल रहा है। जिसके बाद राजेश कहता है, कैसा इलाज?
फिर उसके पिताजी कहते हैं कि हमने पास ही के जाने माने बाबा को बुलाया है, जो कि इन तरीके की चीजों का इलाज करते हैं। जिसके बाद राजेश से कहते हैं, चाहो तो आप भी बाबा से आके मिल सकते हो, अंदर ही हमारी बेटी का इलाज कर रहे हैं। अब राजेश डरते डरते हुए अंदर की साइड जाता है और जैसे ही अंदर पहुंचता है तो वो देख के हक्का बक्का रह जाता है। उस मंजर का उसने कभी कल्पना भी नहीं की थी। वो लड़की हवा में तैर रही थी और एक अलग सी ही आवाज में लगातार बाबा से बोल रही थी। जिसके बाद राजेश ये देख के बहुत ही ज्यादा डर जाता है और राजेश को जैसे ही वो लड़की देखती है तो वो उससे कहती है, आ गया तू, अब तू नहीं बचेगा। जिसके बाद बाबा उसकी तरफ कुछ फेंकते हुए बोलते हैं, छोड़ दे इस बच्ची को, आखिर तेरा इसने क्या बिगाड़ा है और तेरी खुद की सगी बहन है, तो तू अपनी बहन को नुकसान कैसे पहुंचा सकता है। जिसके बाद वो आत्मा कहती है कि हर दिन मुझे पिताजी नीचा दिखाते रहते थे, क्योंकि ये काम करने लग गई थी तो पिताजी इसकी इज्जत बहुत ज्यादा किया करते थे। मैं काम नहीं करता था तो मुझे हर वक्त डांटा करते थे, इसलिए मैंने गांव के तालाब में ही डूब के जान दे दी। लेकिन एक दिन जब ये दुर्गा पूजा से आई थी तो ये तालाब के पास आई, तो अभी मैंने इसको देख लिया। अब मैं इसे अपने साथ ही लेकर जाऊंगा, ना ये यहां रहेगी और ना ही अब मैं, अब इसे कोई नहीं बचा सकता। जिसके बाद बाबा कहते हैं, तू गलत कर रहा है। इसके बाद बाबा कुछ मंत्र पढ़ते हैं और उस लड़की के शरीर की तरफ को फेंकते हैं। तभी लड़की की शरीर जमीन पे आके गिर जाता है और इसके बाद बाबा दौड़ के उसके हाथ में एक धागा बांध देते हैं और कुछ ही देर में अब लड़की को होश भी आ जाता है और लड़की को कहा जाता है कि आज के बाद वो उस तालाब के पास कभी नहीं जाएगी और हो सके तो कभी नहीं। तो जिसके बाद राजेश ये सब देख के बहुत ही ज्यादा घबरा जाता है। राजेश उस दिन ये समझ जाता है कि गुस्सा करने से कोई फायदा नहीं होता और राजेश उस दिन से स्कूल में एक समझदार और साधारण व्यक्ति बन जाता है। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये कहानी बहुत अच्छी लगी होगी। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। साथ ही बताएं कि आपका क्या नाम है और आप किस शहर से हैं।